वोट तो हम लोग देख बीजेपी को योट, सिकायत कुछ नहीं, बस बाबा से एक की सिकायत है कि थोड़ा युवाओं के भी ध्यान दे, डिगरी बरबाद जारी है, सब रखी है, इसे पिएजडी तक की डिगरी बरबाद जारी है, बाकी बाबा का सरकार एक नंबर, 99% बाबा ठीक है, बस एक परसेंट बेरोजगारी हम लोगी जो, बस वही थोड़ी सी प्रॉब्लम, यहीं पांच साल में यह वादा एक ही गड़बर हुआ है, नोकरी नहीं मिली है, बाकी ठीक है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम मैं बता दूँ, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि हम लोग भाईया देखिए, उस जनरेशन से हैं, जो 50% हम लोग कम्प्यूटर और इंग्लीज का नालेज नहीं रखते हैं, पीचडी तो की है, आज कल के बच्चे कम्प्यूटर पर यूटूब पे सब वीडियो डाल डाल के अपना पैसा तो कमा ले रहा है, जो आज क है, उनकी भी जौब जोरी है कि नहीं बताई है कि इसेटी साल के उमर में प्रयास करें दस साल और मेंicon किया बताएं तो नहीं है, दिस आख बटायी है, आप साधी करने के लिए घर वाले परेसान किये हैं दस साल और वहम प्रयास करें बस यह कई प्रावलम है बाकि हम लोग सब बीजेपी वाले अभी है बाबा जय योग क्या करेंगी देखिए जेपीनिक की बिल्डिंग है रुकी हुई उससे इतना जो है स्ट्रक्चर आने माला था हमारे देश में लखनाओ में इतना काम होना था वह भी रुका हुआ है गोंती रिवर्फरंड का काम रुका हुआ है qोित अब्वर्फर यही शरकार चलिए की तो इस सरकार पề वी तुस तरह तरह का रोप लगेगे इनले मा मैं इस कर रहे हैं तो होगा भी हम लोग तो हम लोग तो समाजवादी है तो नहीं मैं यह क्या रहा है तो बताएं चार सो पार कोई कड़ा होगा न आपके पार बहिए चार सो पार सीट पार हो रही है बड़े आराम से तो हैंसे हो बता रहेंगे को हाई देखिए पहली बाद तो सरकार का इतना विरोध है आँ पे जिसका कोई हद्धों हिसाब नहीं है आप पूरवांचल में चलिए ब्रामण विरोधी सरकार पूरा एक तरफा हुई है वहां अब भी चली रहा है पूरा पुर्वांचल में तो चल आ रहा है ठाकुर ब्रामण इस समय और भी मौझूदा हाला गर्माया हुआ है ब्रामणों का सई समान समाजवादी पार्टी में ही एक ले से आदुकसाथ वहां पर हमारे गुरुजी लोग है पंडित हरिसंकर दिवाद यहीं बहुत होता पर ही अजीद सिंह कौन वह आजमगड का जो मार दिया गया भाजपा की सरकार थी अब भाबा देखने थोड़ी नहीं जा रहे हैं उनका गौज कुंडल पैंटे तर्मतियत हो इस आप ही अभी आप कह रहें कि गोली कहां चली है अब देख लीजे बता द चलेगी अब आप हैं हम लोग में गोली चलेगी अपने घर खापिक्स होएंगे कि अभी इस समय अखिरे से अच्छा लीडर कोई यूपी में है नहीं कंट्री में पूरे नहीं एजुकेटेड है मैनर से उनके अंदर और किसके अंदर है अपने पार्टी यह वताइए मुखमंत्री का कोई रही होता है कि मुखमंत्री का एक ठोक देंगे पढ़ा लिखा आदमी जो है एजुकेटेड आदमी अब आधा नहीं के पढ़ाया हुए सिस इतने जुकेटेड हो भी तो है हमारे हां दिने सर्वा जी में अगर इस फोग दोली बादाशी जो है तो वह बंडों को और माफियां को इसोगने के बाद करता है उन्यंता को तो फोगने के बाद करता है माफियां के प्रती जो है रविया एकदम कानूनी सही होना चाहिए और क्या कहां अभी तक सही थे नहीं को जब भी मौका मिलता था और अपना काम कर लेते थे और अब हैं नहीं नहीं तो मौका ही नहीं देगे बाद पा से पहले इससे अच्छी सरकार थी बस्पा की जिसमे कानून प्रसातन सबसे बढ़िया था अब अब अस्पा तो मायवती कैसे सब को टाइट अब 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 को तो अखिले स्यादों चाहिए हमको कुछ नीचे हैं संपूर्ड मोबाइल सब कुछ है कि अब हम संपूर्ड है अचले स्यादों समर्ता का अखिले स्यादों साथ रहेंगे बस अपर अच्छा घासा सब चल रहा है थोड़ा सा रोजगार कि तो भी कोशिस करेंगे बाबाए थोड़ी नहीं कि बैट वह दो लड़किया बैठी है यही सुरक्षा को महाल हुल है ठीक ने यह सपा सरकार में ऐसा यह नहीं था अभी कोई इधर से आके छिड़ता है कोई इधर से आके सरकार में जो लोग वैठे रहेंगे तो शेफ्टी मिले गई कोई मंचला कोई मुखमंत्री आवाज के सामने रेप करके टांग दिये थे सरकार बनने के एक ही महिनवाद याद अभी यह वहीं विए प्रोडवा पे टांग दिये थे पड़वा पे अरे सब्सक्राइब मैं होती है जब भी विए पिए पिए खुल सकेला तो फिर लड़कि यह कहां से प्राहिए जो भी यह सची वाले में आपके बलिया कई चंसेकर शिंग लाठी लाठी मार के बचा रहें तो वहीं पर पर टक्षिश ब्राहणों वाली बात कहा हैं ठाक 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 दिए कितने ब्रामण वहां पर वहां बिढायक है रमपूंकार खाना से हैं हमारे अब यहां पर शादक से हैं हर्शंकर तिवारी के खांदान में उनके आगे कोई निकलाई नो क्या कर लीजेगा उनके घर में घड़े संकर पांडे के लावा कोई लाएक भी तो होना चाहिए लाएक जरूरी थोड़ना कि बाप जो किये हो वही तो बापका बोया होगा का कि खड़ना है कि तो चोड़ दिया है तभी एक अंगोत्री का स्कुट्रियों ने लगे तेदम सब इतिहास बराबर हो जाई इतना पैसा दो नंबर का हर जगा पाद चला जाएगा हाथ डाल देंगे तो चलिए ठीक है भी यहां पर काफी अच्छा बात हुई और काफी लो ही आएगी तो यहां की बात चीज से तो लग रहा है कि सरकार भाजपा की बनने जा रही है बाकी अब देखतें क्या होता है